हेलो दोस्तों, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से nankhatai Biscuit. इसको बनाना बहुत ही आसान है और यह झटपट बनकर तैयार भी हो जाता है। ऐसे तो nankhatai Biscuit ओवन में ही बनता है, लेकिन आज मैं बनाऊँगी इसको नॉर्मल अप्पम मेकर में। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। Nankhatai Biscuit बनाने के लिए मैं यहाँ ली हूँ एक बाउल, उसमें डाल दे रही हूँ हाफ कप पिसी हुई चीनी, यह वज़न में 125 ग्राम है, और हाफ कप घी, यह भी वज़न में 125 ग्राम है। अब दोनों को हम अच्छे से मिला लेते हैं। इसको तब तक फेंटेंगे जब तक यह अच्छे से मेल्ट न हो जाए। जितना यह फिटेगा उतना ही अच्छा हमारा nankhatai Biscuit बनकर तैयार होगा। अब इसमें डाल दे रहे हैं half tea spoon baking powder और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अब डाल दे रहे हैं इसमें पाँच हरी इलायची, इसको कूट कर ली हूँ। अब डाल रहे हैं इसमें एक चौथाई कप सूजी, यह वज़न में 60 ग्राम है, इसको भी मिला लेते हैं। और एक चौथाई कप बेसन, यह भी वज़न में 60 ग्राम है, मिला लेते हैं। अब डालेंगे लास्ट इंग्रेडिएंट्स एक कप मैदा, यह वज़न में 250 ग्राम है। अब इनको हम अच्छे से मिला लेंगे। चम्मच से पूरा नहीं यह गुथा पाएगा। अब इनको हम हाथ से गूँथेंगे। इसमें बिल्कुल भी दूध या पानी या कोई भी चीज़ नहीं डालना है। हम जो घी डाले हैं उसी में इनको हम एकदम डो के फॉर्म में लाना है। आप देख सकते हैं उसी घी से हमारा यह डो बनकर तैयार हो गया है। अब हम हाथ में लेंगे, थोड़ा-थोड़ा उसमें से बॉल जैसे बनाएँगे और शेप देते जाएँगे nankhatai का। आप चाहें तो बड़ा या छोटा जैसा आपको पसंद हो आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं इसी तरह से हम सारा nankhatai बनाकर तैयार कर लेंगे। सारा nankhatai बनकर तैयार है। इस पर हम, हम लगा देते हैं ठंडा दूध। ठंडा दूध लगाने से हमारा nankhatai अच्छा उसमें क्रैक आएगा और बहुत सुंदर इसका कलर भी आएगा। इस पे अब हम गार्निश कर देते हैं बादाम से। आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, ये ऑप्शनल है। गार्निश करने के बाद इनको हम फ्रीज में रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, जिससे कि यह सेट हो जाए। तब तक हम अप्पे मेकर में घी लगा लेते हैं। इधर हमारा तवा भी गर्म हो गया है, इस पर हम रख देते हैं। अब इसमें हम एक एक करके सारे nankhatai को डालते जाएँगे। यहाँ हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखे हैं। इसको ढककर हम करीब करीब 30 मिनट तक बेक करेंगे और बीच में चेक करते रहेंगे। 30 मिनट हो गया है, आप देख सकते हैं हमारा nankhatai कितना अच्छा बेक हुआ है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और सारे बिस्किट को एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं।
आप देख सकते हैं हमारे बिस्किट कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। कहीं से भी नहीं लग रहे हैं कि यह अवन में नहीं बने हैं। अब हम बिना अवन के भी घर पर इसको बनाकर फटाफट खा सकते हैं। यह बिस्किट बच्चों को तो बहुत पसंद आते हैं, बच्चे तो बच्चे, बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं और इसको बनाना भी बहुत आसान है। अब जब भी मन करे तो हम घर पर बनाकर फटाफट खा सकते हैं। अगर घर में कोई मेहमान भी आ जाए तो उनको हम ये दे सकते हैं। कहीं से भी नहीं लग रहा है कि यह मार्केट का नहीं है। मैं एक बिस्किट आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। देखिए इसका कितना अच्छा टेक्सचर आया है। तो आप भी बनाइए, खाइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.